Wind breaker के एपिसोड नंबर फाइव में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, फुरिन के बंदे शिशुस्तेरन का खड्डा खोदने के लिए उन्हीं के एरिया के अंदर चले जाते हैं और उनको देखने के बाद जो तोमियामा था वो तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होता है और कहता है कि मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ, और वो एकदम भागने लगता है। और फिर वहाँ पे जितने भी बंदे थे वो सब तोमियामा को फॉलो करने लगता है। और रास्ते में आगे बढ़ते बढ़ते साकुरा नोटिस करता है कि यहाँ पे जितने भी दुकान थे वो सब कोई नॉर्मल दुकान नहीं बल्कि वो सब के सब बार थे। और फिर नीरे बताता है कि ये एरिया ऐसा ही है, ये सबसे बड़ा बार डिस्ट्रिक्ट है और ऊपर से दिन में ये पूरा सुनसान रहता है लेकिन रात को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हलचल होता है, ये एरिया बहुत ही ज़्यादा लाइवली होता है। लेकिन तभी साकुरा एकदम से रुक जाता है और कहता है कि बट the way नारे, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, मतलब तुम्हारा तो कोई फाइट भी नहीं है। और ये सुनते ही नारे कहता है कि हाँ ये बात सच है कि मैं लड़ाई नहीं करने वाला, लेकिन मैं उस सीन में प्रेजेंट तो था, मैं उसमें इन्वॉल्व तो था, इसलिए मुझे यहाँ पे होना भी बनता है। और ऊपर से भले ही मैं लड़ने नहीं वाला लेकिन मैं तुम लोगों को लड़ते हुए देख के कुछ तो सीखूंगा, एटलीस्ट मैं दूसरों को नहीं लेकिन खुद को तो प्रोटेक्ट कर पाऊंगा। और ये सब सुन के साकुरा काफी वियर्ड फेस बनाता है, लेकिन तभी सामने से हिरागी चिल्लाता और कहता है कि गधे तुम लोग थोड़ा तो सीरियस हो जाओ। लेकिन तभी जो उमेमिया था वो कहता है कि शांत हो जाओ, शांत हो जाओ हिरागी, वैसे भी मुझे साकुरा के ऊपर फुल कॉन्फिडेंस है। लेकिन उसी तरफ साकुरा तो नीरे के साथ झमेला कर रहा था। बट एनीवेज वो लोग आगे बढ़ते हैं और फाइनली तोमियामा उनको एक एबंडेंट थिएटर के सामने लाता है और जो जो तोगामे था वो कहता है कि welcome, यही है शिशिस्तोरन का मेन बेस। और ये सब देख के सब कोई काफ़ी ज़्यादा शौक था क्योंकि वो जगह काफ़ी ज़्यादा वेयर आउट हो रखा था। और तभी सब लोग उस थिएटर के अंदर घुसते हैं और जो नीरे था वो बताता है कि ये है लायंस हेड का बेस और ये एक शट डाउन थिएटर है, इसका नाम है ओडी, जिसका लिटरली मीनिंग है केज। और फिर तोमियामा फाइनली जो मेन गेट था उसको खोलता है और हमें थिएटर के अंदर का सीन दिखाया जाता है जो कि फुल पैक्ड अप था सिस्टोरन के बंदों से और सब लोग काफी ज्यादा चार्ज्ड अप हो रखे थे इस फाइट के लिए। इस पूरे माहौल को देख के नीरे का तो फट के चौसठ हो गया था, लेकिन तभी साकुरा नीरे से कहता है कि तुम यहाँ पे सीखने आए हो ना तो अपना सर को ऊपर रखो। और तभी हमें दिखाया जाता है कि तोमियामा एकदम से स्टेज के ऊपर चढ़ जाता है और सबको welcome करता है इस grand one on one fight में। उमेमिया ये सब देख के कहता है कि ये सब तो कुछ ज्यादा ही हाइप्ड अप है, बट एनीवेज तुम लोग बिल्कुल भी चिंता मत करना क्योंकि जो मेन इवेंट है वो मेरे और तोमियामा के बीच में है, इसलिए तुम लोग जीतने हारने का ज्यादा चिंता मत करना और आराम से लड़ाई करना। वैसे भी तुम्हारा जीत और हार से तो भी ज्यादा इफेक्ट नहीं आने वाला। लेकिन ये सुनते ही साकुरा कहता है कि मुझे इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं यहाँ पे इनको पेलने आया हूँ और मैं वही करूंगा। और ये सुन के जो उमेमिया था वो और ज्यादा इंप्रेस्ड हो जाता है। लेकिन तभी जो तोमियामा था वो उमेमिया को कहता है कि उमेमिया जल्दी से आओ, चलो चालू करते हैं। लेकिन तभी जो कहता है कि शांत हो जा भाई, थोड़ा शांत हो जा, ये कभी भी पॉसिबल नहीं हो सकता कि बॉस लोग सबसे पहला फाइट ले। और ये सुनते ही जो पास में ही आरिमा बैठा था, मतलब वो लंबे बाल वाला बंदा, वो खड़ा होता और कहता है कि बॉस अगर आप कहे तो मैं पहले जा सकता हूँ। और उसका ओपोनेंट था सुगीस्ता, और उसी तरफ जो सुगीस्ता था वो भी एकदम डेड तरीके से उस बंदे की तरफ देख रहा था और लड़ाई के लिए पूरी तरीके से प्रिपेयर्ड था। वो आगे बढ़ता है, लेकिन तभी साकुरा कहता है कि हे तुम्हें याद है ना, हम दोनों के बीच का फाइट अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है और मैं लूजर लोगों के साथ लड़ाई नहीं करता, इसलिए तुम बिल्कुल भी हारना नहीं। और ये सुनते ही जो सुगिस्ता था वो एकदम आगे बढ़ता है और दोनों ही स्टेज के ऊपर पहुंच जाते हैं। जो वहां पे बंदे थे वो आरिमा के लिए ही चेयर किए जा रहे थे और तभी नीरे अपना डायरी खोलता है और वो डायरी में आरिमा का डिटेल्स पढ़ने लगता है। वो कहता है कि अपेरेंटली आरिमा कुछ ज़्यादा ही स्ट्रांग है, इसने एक बार एक ही मुक्के से काफ़ी सारे हड्डियां तोड़ दिया था एक बंदे का। और उसी तरफ जो लड़ाई था वो स्टार्ट होने वाला था। आरिमा काफी ज्यादा टीज कर रहा था सुगिस्ता को, लेकिन तभी अचानक से वो उमेमिया की तरफ देखता है और कहता है कि उमेमिया ये क्या हो गया तुम्हें। और ये सुनते ही सुगिस्ता का पूरा ध्यान उमेमिया की तरफ चला जाता है, लेकिन ये चीज असल में एक ट्रिक था और इसका फायदा उठा के आरिमा एक कस के घुसा मारता है सुगिस्ता के मुंह में और कहता है कि गधे कह के लड़ाई के वक्त तुम्हें तुम्हारा फोकस यहीं पे रखना होगा, ना कि कहीं और। लेकिन तभी जो सुगिस्ता था वो आरिमा के हाथ को पकड़ता है और फिर वो उसके फेस को पकड़ता है और लिटरली उसको स्टेज में गाड़ देता है। जो आरिमा था वो रिएक्ट तक नहीं कर पाता और जो सुगिस्ता था उसको एक खड़ोच तक नहीं आता है। और फिर उसको नीचे पटकने के बाद कहता है कि उमेमिया नहीं, मास्टर उमेमिया बोलो गधे कह के। और ये फाइट इनफ था पूरा थिएटर को शांत कर देने के लिए। जो शिशितोरन के बंदे थे वो लोग एकदम शौक थे कि एक फर्स्ट ईयर का बंदा आरिमा को इतना इजीली डाउन कर दिया। लेकिन उसी बीच हमें दिखाया जाता है जो चोजी था वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो रहा था, उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि उसका गिल्ड का एक मेंबर को इतना बुरी तरीके से मारा गया, लेकिन वो तो उल्टा सुगिस्ता के ऊपर इंटरेस्ट शो कर रहा था और कहता है कि क्या तुम मेरे साथ लड़ सकते हो। लेकिन तभी जो उसको एकदम से पकड़ लेता है और नीचे बिठा देता है और कहता है कि अभी आराम से बैठो तोमियामा और अपने टर्न का वेट करो। और ये सब देख के नीरे काफी ज्यादा शौक था क्योंकि यहाँ पे जो हार गया उसका कोई भी परवाह नहीं कर रहा था। और तभी हमें दिखाया जाता है कि सुगिस्ता फाइनली वापस आ जाता है और सब लोग सुगिस्ता का काफी ज्यादा तारीफ कर रहा था, सब लोग उसके पावर को देख के काफी ज्यादा इंप्रेस थे। लेकिन जो साकुरा था वो एकदम आराम से बैठा हुआ था और तभी वो सो से कहता है कि हाँ मुझे तो पहले ही पता था, मैंने तो इससे पहले भी लड़ाई कर रखा था। और ये सुनते ही सो कहता है कि इसका मतलब तुम मानते हो कि सुगिस्ता पावरफुल है। और ये सुनते ही साकुरा कहता है कि नहीं नहीं मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहने वाला था। लेकिन उसी बीच हमें दिखाया जाता है जो जो था वो एकदम आराम से बैठा हुआ था और तभी तोमियामा आरिमा के बॉडी की तरफ इशारा करता है और दो बंदों से कहता है कि जाओ जाके इस चीज को साफ कर दो। लाइक लिटरली अपने ग्रुप मेंबर के लिए कोई भी इज्जत नहीं था इनके दिल में। और फिर वो दो बंदे जाते हैं और वो लोग आरिमा का बॉडी को उठा के बैक स्टेज नहीं बल्कि फूरिन के बंदों के सामने ही गिरा देता है और कहता है कि ये पहले तो कितना बड़ा बड़ा फेंकता था लेकिन अभी इसको देखो। और फिर वो उसके मुंह में एक लात मार के वहां से चलने लगता है। लाइक इतना बड़ा डिसरेस्पेक्ट। और ये सब देखने के बाद जो साकुरा था वो कहता है कि हे तुम दोनों, आज से कभी भी ये मत कहना कि तुम लोगों के लिए सिर्फ पावर ही मैटर करता है, क्योंकि असल में तुम लोग काफी ज्यादा वीक हो। और ये सुनते ही वो दोनों बंदे तो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और एकदम साकुरा को मारने के लिए आते हैं। लेकिन तभी सु कहता है कि साकुरा अभी फाइट वाइट मत करो, तुम्हारा टर्न आने वाला है और वैसे भी ये बच्चों को बिना मार खाए कुछ भी समझ नहीं आएगा। और ये सुनते और एक बंदा एकदम सुओ के कॉलर को पकड़ लेता है और कहता है कि क्या कह रहे हो तुम। लेकिन तभी जो तोमियामा था वो कहता है कि ये तुम्हारा ओपोनेंट नहीं है, इसलिए प्लीज पीछे हट जाओ। और तोमियामा को देख के वो बंदा एकदम पीछे हट जाता है।
और फिर अनाउंस होता है अगले फाइट का, जो कि था सुओ वर्सेस आरिमा का वही दोस्त जिसका नाम था नुमा। और वो जो बंदा था वो काफ़ी ज़्यादा डर चुका था आरिमा का हाल देख के, वो बंदा लिटरली कांप रहा था। और इसी तरफ सुओ भी अपने फाइट के लिए प्रिपेयर हो जाता है, लेकिन जाते जाते वो साकुरा से कहता है कि साकुरा, जब तुमने पहली बार कहा था कि तुम्हें टॉप स्पॉट हासिल करना है, मुझे लग रहा था कि तुम ऐसे ही हवा में फेंक रहे हो, लेकिन अब तक तुम्हारा बातें, तुम्हारा एक्शन देख के मुझे पता चल गया है कि तुम हवा में फेंकने वाले बंदे में से तो नहीं हो, इसलिए मुझे भी ये लड़ाई को जीतना होगा ताकि तुम मेरे आगे ना निकल जाओ। और ये सब सुनने के बाद जो साकुरा था वो अजीब से बिहेव करता है, लाइक उसको ये सब प्रेज सुनने का कोई आदत नहीं था। बट एनीवेज फिर स्टेज में सुओ और कानुमा दोनों ही पहुंच जाते हैं। साकुरा नीरे से कहता है कि मुझे इस बंदे के बारे में और डिटेल्स दो। नीरे कानुमा का डिटेल्स ढूंढने लगता है, लेकिन तभी साकुरा कहता है कि मुझे कानुमा का नहीं बल्कि सुओ का डिटेल्स दो। और ये सुनते ही नीरे सुओ का डिटेल्स निकालता है और कहता है कि सुओ काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन सच बताऊं तो इसके बारे में कोई भी स्पेसिफिक डिटेल्स मेरे पास नहीं है। और तभी साइड से हिरागी भी कहता है कि मैंने भी सुना है कि सुओ काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन मेरे पास भी कोई स्पेसिफिक डिटेल्स नहीं है इसके बारे में। इवन जो उमेमिया था, जो बॉस था, उसके पास भी सुओ के पावर के बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं था। और वो कहता है कि मुझे इतना पता है कि सुओ काफ़ी दिल का अच्छा है। और इसी तरफ हमें स्टेज का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो सुओ था वो काफ़ी ज़्यादा काम था और वो कहता है कि तुम्हें काफ़ी बुरा लग रहा होगा ना, इवन तुम्हें गुस्सा भी आ रहा होगा अपने फ्रेंड की वजह से। लेकिन उसी तरफ कानुमा काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ था। वो कहता है कि मैं हमेशा आरिमा के साथ ही रहा हूँ, लेकिन आज मेरा दोस्त ऑलरेडी टेकन डाउन हो रखा है। और उसी तरह जो सुओ था वो काफ़ी ज़्यादा काम था और वो कहता है कि ऐसा फर्स्ट क्रिएट मत करो, मुझे पता है कि ये तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा हार्ड होने वाला है, लेकिन तुम अभी भी एक बच्चे ही हो। और ये सुनते ही जो वहाँ पे कानुमा था वो एकदम गुस्सा हो जाता है और एकदम भाग के आता है अटैक करने सुओ के ऊपर, लेकिन सुओ बहुत ही कामली उसके अटैक को डाइवर्ट कर देता है। सब लोग काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाते हैं सुओ का ये मूव देखने के बाद। और तभी जो सुओ था वो कहता है कि ये सब चीज़ एलिमेंट्री स्कूल तक ही ठीक था, आओ मैं तुम्हें एडल्ट बनना सिखाता हूँ। कानुमा को यकीन नहीं होता कि इतना जल्दी सुओ उसके अटैक को डॉच करता है, उसके अटैक को डाइवर्ट करता है और उसके पीछे आ जाता है। कानुमा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वो फिर से अटैक करने जाता है, लेकिन रिजल्ट सेम होता है। सुओ फिर से उसके अटैक को डाइवर्ट करके उसको ही नीचे गिरा देता है। कानुमा सुओ का पैर को पकड़ने जाता है, लेकिन सुओ फिर से अपने पैर को घुमा के उसको फिर से नीचे गिरा देता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगता है एक एडल्ट कैसे बनता है। और ये सुनते ही कानुमा कहता है कि मेरे साथ ये सब बकवास मत करो, और वो गुस्सा हो जाता है और वो फिर से अटैक करने जाता है, लेकिन फिर से वही होता है। लोगों को लगता है कि जो यहाँ पे कानुमा है वो खुद से ही गिर रहा है, जो देख के ऑडियंस में जितने भी बंदे वो सब चिल्लाने लगता है कानुमा के ऊपर, लेकिन कानुमा को खुद को भी समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। वो अटैक करने तो जा रहा है लेकिन वो खुद से ही गिर जा रहा है, वो ना तो पुश कर पा रहा है ना ही वो पुल कर पा रहा है।
और उसी तरफ जो वहाँ पे सुओ था वो आराम से खड़ा हो रखा था, लेकिन ये सब देख के साकुरा को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। साकुरा कहता है कि सुओ बिल्कुल भी अच्छा बंदा नहीं है, वो ना तो इस वीक बंदे को हारने दे रहा है और ना ही इसको जीतने दे रहा है। वो जो इसके साथ कर रहा है वो प्योर डिसरेस्पेक्ट है। अगर मैं इस बंदे के जगह पे होता मैं इससे अच्छा तो मरना प्रीफर करता। और उसी तरफ हमें स्टेज का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे अभी भी वो बंदा स्ट्रगल कर रहा था सुए के ऊपर एक पंच लैंड करने के लिए। लेकिन उसी तरफ जो साकुरा था वो कहता है कि निरेई मुझे एक बात बताओ, क्या चाहिए कि सुओ सच्ची में अपना ओरिजिनल पावर दिखाए, अपना ओरिजिनल फाइटिंग स्किल्स दिखाए। लेकिन उसी तरह स्टेज में कानुमा काफी बार ट्राई करता है, वो ट्राई करते करते थक जाता है, लेकिन वो एक भी पंचेस लैंड नहीं कर पाता और वो बार बार नीचे गिर जा रहा था। और जो सुओ था वो ढंग से एफर्ट तक नहीं मार रहा था, वो अभी तक उसको एक भी किक या फिर घुसा नहीं मारा था, वो बस उसी का पावर को यूज करके उसी को नीचे गिरा दे रहा था। ये सब देख के जो वहां पे बंदे थे वो काफी ज्यादा चिल्लाने लगते हैं कानुमा के ऊपर। सब लोग कानुमा को बुरा भला कहता है और फिर कानुमा का नजर जाता है तोमियामा और जो के तरफ, और वो मनी मन वही इंसिडेंट के बारे में सोचता है जहां पे वो उस बंदे से उसका जैकेट निकाल लेता है और कहता है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं भी। और तभी पीछे से सुओ कहता है कि मुझे पता है एग्जैक्टली अभी तुम क्या सोच रहे हो। और ये सुनते ही कानुमा एकदम से चिल्लाने लगता है और कहता है कि नहीं नहीं, ये इम्पॉसिबल है, ये चीज पॉसिबल नहीं हो सकता। और वो एकदम भाग के जाता है और सुओ की तरफ एक घुसा मारने जाता है, लेकिन सुओ एक कस के किक करता है जो कि एग्जैक्टली उसके फेस के सामने जाकर रुक जाता है। और फिर सुओ कहता है कि अभी मैं तुम्हें बताने वाला हूं कि तुम क्या सोच रहे थे और मुझे बताना कि मैं सही बोल रहा हूं या गलत। और फिर सुओ कहता है कि तुम अभी अपने आप को उसी बंदे के जगह पे इमेजिन कर रहे हो जिसका कि तुमने मजाक बनाया था, है ना? मैं सच बोल रहा हूं ना। और ये सुनते ही जो वहां पे वो बंदा था वो एकदम डर जाता है और कहता है कि नहीं, ये नहीं हो सकता। और तभी सो कहता है कि और यही आंसर है कि तुम अडल्ट कैसे बनोगे। अगर तुम्हें अडल्ट बनना है तो तुम्हें इमेजिन करना चाहिए, तुम्हें इमेजिनेशन चाहिए, और अगर तुम अपने इमेजिनेशन को और भी ज़्यादा स्ट्रांग बनाना चाहते हो तो तुम्हें तुम्हारे इस इमेजिनेशन को रियलिटी में बदलना होगा। और ये सुनते ही कानुमा का एकदम फट जाता है और तभी सुओ उसको एक मुक्का मारने ही वाला था कि तभी वहां से जो खड़ा होता है और कहता है कि बस ये ओवर हो चुका है। और फिर जो कानुमा से कहता है कि तुमने ऑलरेडी हमें काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा किया है और नहीं, तुम ऑलरेडी शिशिस्तोरन से बाहर हो। और ये सुनते ही जो कानुमा था उसका तो मानो पैरों तले से ज़मीन खिसक गया। और जाते जाते सुओ कहता है कि एक एडल्ट बनने का मतलब है तुम्हें दूसरों के लिए और भी ज़्यादा कंसिडरेट होना, और इसके लिए तुम्हें इमेजिनेशन और एक्सपीरियंस चाहिए, लेकिन तुम्हारे लिए अच्छा है कि तुमने ऑलरेडी पहला सीढ़ी पार कर लिया है। और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है। गाइस ये एनीमे काफ़ी ज़्यादा तगड़ा होते जा रहा है, तो चैनल में ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट्स में ज़रूर बताना कि कैसा लगा, लाइक वाइक कर देना, और मिलता है अगले एपिसोड में। Till then bye bye, stay safe.